living root bridge kya hai और यह चर्चा में क्यों है, आज हम इसी के बारे में जानेंगे। देखिए, लिविंग root bridge जो है एक जो है छोटी धाराओं पर बने हुए एक सस्पेंशन ब्रिज है। ये क्या होते हैं, ये जीवित पौधों की जड़ों का उपयोग करते हैं, यानी जो पौधे हैं उनकी जड़ों को उपयोग करके बनाया जाता है। ये root bridge Meghalaya में आम बात है। ये हाथ से बने होते हैं। वे अंजीर के पेड़ों के रबड़ का उपयोग करके बनाए गए हैं। स्थानीय लोग जैसे जयंतिया और खासी लोग द्वारा यह बनाया जाता है। हाल ही में जो चर्चा का विषय रहा है, चर्चा का विषय इसलिए रहा है क्योंकि भारत ने इन पुलों के लिए यूनेस्को की विश्व धरोहर टैग की मांग की है। आइए इसके बारे में कुछ और जानकारी हम जानते हैं। इन पुलों को स्थानीय रूप से जिंग जियंग जरी कहा जाता है। ये पुल समुद्र तल से 50 मीटर से 1150 मीटर ऊपर है। इनकी अधिकतम लंबाई 50 मीटर है और चौड़ाई करीब 1.5 मीटर है। वे इतने मजबूत होते हैं कि वे 500 साल तक खड़े रह सकते हैं। यह पुल तभी तक स्वस्थ है जब तक वे पेड़ स्वस्थ हैं जिन पर यह पुल बना होता है। root bridge भी नागालैंड के लोगों द्वारा भी बनाया जाता है। इसके अलावा root bridge जावा के बडू लोगों द्वारा बनाया जाता है। आखिर यह ब्रिज निर्माण कैसे किया जाता है? यह पुल जो है एक नदी या नाले के ऊपर फिकस इलास्टिका की जड़ों द्वारा बनते हैं। ये जड़ें समय के साथ बढ़ती और मजबूत होती हैं। इन पुलों को बनाने के लिए युवा जड़ों को घुमाया जाता है और एक साथ बांधा जाता है। लोग जड़ों को एक साथ बांधने के लिए इनोसक्यूलेशन की प्रक्रिया का उपयोग करते हैं। इनोसक्यूलेशन का अर्थ है दो या दो से अधिक पेड़ों की टहनियों और जड़ों को एक साथ उगाना या बढ़ाना। आइए हम समझ लेते हैं फिकस इलास्टिका क्या है। देखिए, फिकस इलास्टिका का निर्माण जो है, सॉरी, फिकस इलास्टिका का उपयोग लिविंग root bridge के निर्माण में किया जाता है। यह भारतीय रबड़ का पेड़ है। यह अमेरिका, श्रीलंका और वेस्ट इंडीज में आम है।